नमस्कार, मैं हूं शिल्पी त्रिपाठी, आप देख रहे हैं Bharat ek soch. कानपुर में VIKAS DUBE ने आठ पुलिस वालों को मारा, उसके बाद पुलिस ने VIKAS DUBE का नाटकीय तरीके से एनकाउंटर कर दिया। इस एनकाउंटर के बाद ये चर्चा चलने लगी कि उत्तर प्रदेश सरकार में ब्राह्मणों की बिल्कुल भी नहीं सुनी जा रही है। VIKAS DUBE के साथियों और उसके घर वालों के साथ जो बर्ताव या एनकाउंटर हुए उससे इस चर्चा ने और जोर पकड़ लिया। samajwadi party ने नारा दे दिया, गांव-गांव में फैला शोर, ब्राह्मण चला सपा की ओर। इतना हंगामा होने के बाद bjp के ब्राह्मण कानून मंत्री BRIJESH PATAK को मोर्चे पर लगाया गया। कानून मंत्री BRIJESH PATAK ने कहा, कुछ दल सोशल मीडिया के जरिए ब्राह्मण उत्पीड़न का मुद्दा खड़ा करना चाहते हैं, वो सरकार पर ब्राह्मण विरोधी होने के आरोप लगा रहे हैं। पाठक ने कहा कि congress, samajwadi party अपने गिरेबान में झांके और दावा किया कि भाजपा को ब्राह्मणों का समर्थन पार्टी गठन के पहले दिन से ही रहा है। यूपी में लगभग चौदह प्रतिशत ब्राह्मण हैं जो बेहद प्लानिंग के साथ वोटिंग करते हैं। जिधर ब्राह्मण जाते हैं पार्टी की जीत उधर लगभग तय हो जाती है। इसलिए कभी mayawati ने, कभी congress ने और अब bjp ने ब्राह्मण कम्युनिटी को थाम लिया है। मंडल वाले दौर के बाद यूपी में ब्राह्मणों ने सत्ता का सहायक बनना स्वीकार कर लिया, हमेशा सत्ता के सपोर्टर बनकर रहे हैं। दो हज़ार चौदह लोकसभा चुनाव के बाद आई रिपोर्ट के मुताबिक मौजूदा समय में samajwadi party के साथ केवल पाँच प्रतिशत ब्राह्मण हैं। कभी congress ब्राह्मणों की पार्टी थी, अब bjp है। यूपी में चौदह प्रतिशत ब्राह्मण वोटर, बीस प्रतिशत मुस्लिम और दलित वोटरों पर भारी पड़ते हैं, क्योंकि यूपी में मुस्लिम और DALIT VOTER कभी भी एक तरफा वोट नहीं करते। ये सभी पॉलिटिकल पार्टियां जानती हैं। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल वाले बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक कीजिए।